नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रतापगढ़ ब्लॉग्स ऑफिशियल। हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं गाय भैंस के दूध को हम डबल कैसे कर सकते हैं, वो भी प्राकृतिक तरीके से, बिना किसी खर्च के। आज तक आप लोगों ने बहुत से ऐसे फार्मूले देखे होंगे जिसमें आप लोग खर्च करके पशुओं के दूध को बढ़ाते हैं, लेकिन आज हम जो आपको बताने जा रहा हूँ बिल्कुल प्राकृतिक तरीके, कुदरत के तरीके से, जिसमें आपको कोई खर्च नहीं है, सिर्फ आपको करना है, उसमें कोई एक रुपया खर्च की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल मुफ्त है। तो क्या है वो तरीका जो प्राकृतिक तरीका है जिससे आप बहुत ही आसानी से अपने पशु का दूध डबल कर सकते हैं, जो उसकी क्षमता है अपनी क्षमता पर दूध देगी। ऐसा होता है ना, दूध जो है घट जाता है, दूध कम हो जाता है, दूध नहीं बढ़ रहा है, तो ये सारी चीज़ें उसमें मायने रखती हैं जो हम बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर हम बात करते हैं उस तरीके का, जो पहला तरीका आता है, अगर आप अपने पशुओं का दूध निकाल रहे हैं, दूध गार रहे हैं, हमारे यहाँ गारना निकालना बोला जाता है, तो अगर उसे मक्खी और मच्छर परेशान कर रहे हैं तो उस समय भी उसका दिमाग बदल जाएगा, यानी दिमाग उसका डिस्टर्ब हो जाएगा। जब आपकी पशु का दिमाग डिस्टर्ब रहेगा, झनन मनन करेगी, शरीर ऐसे हिलेगी, मच्छ मच्छर काटेंगे, मक्खी काटेंगी, उसे काफ़ी परेशानियां देखने को मिलता है। और वो क्या है, सही तरह से वो अपनी जगह पे खड़ी नहीं हो पाती, खड़ी भी रहती तो हिलती कांपती रहती है, तो उसे मक्खी और मच्छर से ज़रूर बचाना है। अगर मक्खी मच्छर उसे ज़्यादा काटेंगे तो भी उसका दूध घटने का ये पहला कारण बन सकता है। दूसरा जो कारण आता है, दूध जो कुदरती प्राकृतिक तरीका है, दूध आप जितनी जल्दी निकाल सकते हैं उतनी जल्दी से और तेज़ी से निकालें। जैसे उदाहरण के तौर पे आपकी पशु 10 लीटर दूध दे रही है, आप उसे 5 मिनट में निकाल ले रहे हैं। उसी जगह अगर कोई दूसरा व्यक्ति है जो दूध निकालना उतनी उसकी प्रैक्टिस नहीं है, वो लगभग 10 से 12 मिनट में निकालता है, तो दूध में आपको देखने को घट देखने को मिल सकता है कि वही 10 लीटर जहाँ दूध 5 लीटर एक टाइम में 10 लीटर दे रही है या दो टाइम में 5 लीटर दे रही है, जो भी दूध दे रही है उस दूध का वो कम हो जाएगा। अगर 5 लीटर दे रही है तो 3 ही लीटर निकाल पाएंगे, 10 लीटर दे रही है तो 7-8 लीटर ही निकलेगा। ये आप आजमा कर देख सकते हैं। अगर आप पशुपालक हैं तो ये आपको बेहतर तरीके से पता होगा कि इस तरह से आपके पशु का दूध घट सकता है, कम हो सकता है। तीसरा जो तरीका है, जो आप चारा और राशन दाना देते हैं अपने पशु को, उसका एक समय रखिए, उसका एक टाइम रखिए कि हमें सुबह इतना बजे इससे दाना चारा दे देना है, दोपहर में इतना देना है, शाम के समय इतना से इतना टाइम तक के खिला देना है। ऐसा नहीं कि आप पूरा दिन खिलाते रहो, पूरा दिन खिलाते रहो उसको, कभी सुबह दे रहे हो छः बजे, कभी आठ बजे, तो टाइम बेटाइम, हमारे इधर टाइम और बेटाइम कहते हैं, यानी बिना समय के उसे चारा दे रहे हो, बिना जब मर्जी है चा, चारा दिए, राशन दिए, जब मर्जी किए लेट कर दिए, तो लेट नहीं करना। एक टाइम फिक्स रखिए कि आपको अपने पशु को इतने टाइम पर उसे दाना, राशन, चारा जो है हमें दे देना है। तब जो है आप अपने पशु का दूध भरपूर पाएंगे, वो दूध कभी नहीं घटाएगी। चौथा जो पॉइंट आता है, तनाव मुक्त, डराना धमकाना। जैसे कुछ लोग ऐसा देखा जाता है, जैसे अपने पशु का दूध निकाल रहे हैं ना, तो कुछ ऐसी भी पशु होती हैं जो खड़ी नहीं होती हैं, या कुछ बैठी ही लोग बैठे रहते हैं डंडी लेकर के, लकड़ी लेकर के डराते धमकाते हैं, तो उससे भी उनका एक जो है दिमागी टेंशन हो जाता है, तनाव एक आ जाता है शरीर में, हम हमको मार देंगे, हमको मार देंगे, ऐसा होता है। जैसे कुछ पशु जो है दूध नहीं निकालने देती या दूध नहीं प्यास रही हैं, तो ऐसे में क्या है, लोग डंडी से डरवाते हैं, धमकाते हैं, तो उस समय भी ऐसी अगर समस्या हो रही है तो भी दूध पूरा नहीं देगी, दूध घट जाएगा, दूध उसका नहीं बढ़ पाएगा। अगर इस तरह से आप गलती कर रहे हैं तो, या शोर शराबा कर रहे हैं, आवाज़ बहुत निकाल रहे हैं, बच्चे चिल्ला रहे हैं, या कुत्ते भौं भौं कर रहे हैं, चौंक रही है, भगल हो रही है, कनमना रही है, इधर उधर ऐसे ऐसे देख रही है, इससे क्या है, वो तनाव हो जाएगा उसके शरीर में, मानसिक दबाव पड़ जाएगा। जब मानसिक दबाव पड़ेगा तो दूध भी घट जाएगा, उसका जो फैट है, फैट की मात्रा भी आपको कम देखने को मिलेगी। तो इस तरह का आपको गलती नहीं करना है। और पांचवा जो पॉइंट आता है, एक ही जगह पर दूध निकालना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है एक दिन घर के अंदर दूध निकाल लिए, दूसरे दिन बाहर निकाल लिए, तीसरे दिन और कहीं निकाल लिए। ऐसे में भी आपकी पशु दूध कम दे सकती है, दूध भी निकालने नहीं देगी, हो सकता है लात भी मारेगी, ऐसा भी देखा जाता है। जो सही तरीका है दूध निकालने का, जगह की अगर बात की जाए तो देखो पशु, कुछ पशु ऐसे हैं दूध निकालते समय घूमने लगती हैं, चारों तरफ घूमने लगती हैं। क्यों घूमती हैं? क्योंकि आप उसे बाहर दूध निकाल रहे हैं। जब बाहर दूध निकालते हैं तो उसे घूमने का जगह रहता है, तो दूध निकालते रहे तो वो घूमती रहती है चारों तरफ इधर उधर। इससे क्या है कि काफ़ी दिक्कत परेशानी होता है। अगर वो पैर एक बार उठा देती है हमारे पशु तो भी दूध घट जाता है, तो भी पूरा दूध नहीं देती। तो उसको ऐसी जगह पर बांध कर दूध निकालें जहाँ पर रोज़ निकाल रहे हैं, वहीं पर बांध कर निकालें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। लेकिन सबसे बढ़िया तरीका क्या है, उसे ऐसी जगह पर बांध कर दूध निकालिए जहाँ पर वो घूम ना सके। जैसे एक साइड आप बैठ गए दूध निकालने और दूसरी साइड दूसरी साइड दीवार होनी चाहिए ताकि वो घूम ना सके, घूमने को उसको जगह नहीं होना चाहिए।
ऐसा स्थान चुनना चाहिए। और जो पशु बहुत घूम जाते हैं, दूध निकाल रहे हो और निकालते समय घूम जा रही हैं, ऐसे पशुओं के लिए सबसे बढ़िया क्या रहता है कि ऐसी जगह पर उसको बांध कर दूध निकालें जहाँ पर घूम ना पाए, घूमने की जगह ना होनी चाहिए। अगर घूम रही तो दीवार होनी चाहिए उसके बगल में, तो दीवार रहेगी तो नहीं घूमेगी, आपके ऊपर तो आएगी नहीं। तो इस तरह की जगह जहाँ पे दूध निकाल रहे हो एक ही जगह पर निकालना है और बार बार जो इसको जगह नहीं बदलना है। और छठा जो पॉइंट आता है, टाइम का एक निर्धारित कर लीजिए, हमें इतना बजे दूध निकाल लेना है। एक टाइम फिक्स होना चाहिए कि सुबह हम जितनी टाइम दूध निकाल रहे हैं वही एक टाइम हमेशा दूध निकालते रहिए। इस ऐसे करने से भी आपके पशु बरोबर दूध देगी, नहीं ऐसे में भी दूध घटे बढ़ सकता है, क्योंकि सुबह लेट लगाएंगे फिर समय सुबह में लेट निकाल लिया दूध, शाम को फिर पहले निकाल लिया तो उसमें भी दूध घट जाता है, तो ऐसे में भी दूध पूरा नहीं पाते। सातवां जो पॉइंट आता है वो आता है कीचड़। आप अपने पशु को जहाँ दूध निकालें वहाँ कीचड़ नहीं होना चाहिए। आप बैठ रहे हैं तो एक हाथ आपका गड्ढा में घुस जा रहा है, पैर बाल्टी घुस जा रही है, जो आपकी भैंस बांधी है, गाय बांधी, उसका भी पैर घुस जा रहा है, वो ऐसे छटपटा रही है, निकलने की कोशिश कर रही है, हटाने की उठाने की कोशिश कर रही, ऐसे में दूध उसका घट जाएगा। तो ऐसी जगह पर रहने जगह व्यवस्था होनी चाहिए, वहाँ उसका पैर वगैरह नहीं धंस जाना चाहिए। आप दूध निकाल रहे हैं, आपका पैर नहीं धंस जाना चाहिए, ऐसे में भी दिक्कत सामना देखने को मिल सकता है। और जो लास्ट पॉइंट आता है, लास्ट पॉइंट है जैसे जो व्यक्ति दूध निकाल रहा है, अगर वही व्यक्ति रोज़ दूध निकाले तो बेहतर रहता है। दूध हमारी पशु बरोबर देती है, वो भी उसकी क्षमता जो है क्षमता के अनुसार देती है। तो इसी तरीके से हम ये प्राकृतिक तरीका कह सकते हैं। इस तरीके को आजमा करके आप अपने पशु का भरपूर यानी पूरा दूध पा सकते हैं, पूरा दूध निकाल सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। इसमें कौन सा पॉइंट आपको अच्छा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।